Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपके साथ एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट शेयर करेंगे। ये कैनफ प्लांट है जिसको hibiscus cannabinus, Java jute, Deccan hemp कई नामों से जाना जाता है। पूरे विश्व में इसको लगभग एक सौ उनतीस यानी 129 नामों से जाना जाता है। ये एक एनुअल प्लांट है जो कि वार्षिक पौधा है। हर साल आप इसको ग्रो कर सकते हैं। सीड से इजीली ग्रो हो जाता है, तो इसके सीड्स आप कलेक्ट कीजिए और अगले साल ग्रो कीजिए। जून से लेके October तक पौधे के सीड आप ग्रो कर सकते हैं। बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। इजी टू ग्रो सीड होते हैं इसके, जल्दी जर्मिनेट हो जाते हैं और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो आप देख ही सकते हैं ये फूल कितना सुंदर है। ये पौधा जूट फैमिली से बिलोंग करता है, जो कि गोंगूरा आपने सुना होगा, एक फल होता है और उसका अचार भी डलता है। उसको इंग्लिश में रोजेला कहा जाता है। तो आप ज़रूर चेक कीजिए। तो उसी फैमिली से ये भी बिलोंग करता है, जूट फैमिली से बिलोंग करता है और गोंगूरा फैमिली से बिलोंग करता है। और ये कुछ कुछ इसके फ्लावर जो होते हैं ये हॉलीहॉक के जैसे भी होते हैं। इसको हिबिस्कस कहा जाता है, लेकिन ये हिबिस्कस होता नहीं है। गुड़हल से इसका कहीं भी दूर दूर तक कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि ये एक एनुअल प्लांट है और हिबिस्कस एक पेरिनियल प्लांट है। वो हमेशा बना रहता है और ये ख़त्म हो जाता है। तो इस तरह से जो गोंगूरा होता है आपने देखा ही होगा, जिस तरह से इसकी फ्लावर बड्स आ रही हैं उसी तरह से गोंगूरा होता है, जो रेड कलर का एक फल होता है। उसका अचार भी डलता है, उसका कहीं कहीं पर जैम भी डाला जाता है, जैम बनाया जाता है। तो देखिए वो फूल सूख चुका है। तो एक ही दिन रहता है इसका फ्लावर, जैसे सूरज अस्त होता है तो ये फूल बंद हो जाता है। तो एक ही दिन इसका फूल रहता है। आप ज़रूर ग्रो कीजिए, काफ़ी सुंदर पौधा है। तो जैसे कि ये छोटे से पॉलीथिन में लगाया हुआ है, तो हमें एक रिलेटिव ने गिफ्ट किया है, ये छोटी सी पॉलीथिन में लगाया हुआ है। तो इसमें थोड़े फर्टिलाइज़र की कमी है, इसीलिए इसके फूल ज़्यादा बड़े नहीं हुए और ना ही प्लांट की हाइट ज़्यादा बड़ी हुई। तो जब आप इसको ज़्यादा स्पेस देते हैं तो प्लांट की हाइट काफ़ी बढ़ जाती है। तो आप बड़े पॉट में लगभग 12 इंचेस के पॉट में इसको ग्रो कर सकते हैं, या फिर आप ज़मीन में भी इसको ग्रो कर सकते हैं। ज़मीन में तो हाइट काफ़ी बढ़ जाती है। तो देखिए लगभग एक हाथ के बराबर ये पॉलीथिन है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। तो अब हमने इसमें, जब ये हमारे घर पर आ गया तो हमने इसमें फर्टिलाइज़र डाल दिया थोड़ा सा, जो कि गोबर की खाद है, काउडंग है। तो एक लेयर हमने इसमें काउडंग की बना दी है। देखिए नीचे की तरफ वही हार्ड मिट्टी है इसमें, जिसमें लगाया हुआ था, तो उससे पोषण नहीं मिल पा रहा था प्लांट को। तो थोड़ा कलर भी डल है फ्लावर्स का, साइज़ भी छोटा है, प्लांट की हाइट भी छोटी है। तो कोई बात नहीं, इस साल तो हमें इसके सीड्स बनाने हैं और अगले साल हम इसको ग्रो करेंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। इसके सीड्स भी अभी हम कलेक्ट करेंगे तो आपके साथ शेयर करेंगे।
तो इस तरह से अभी तो ये प्लांट हमारे गार्डन में ऐड हो गया, क्योंकि हमें इसकी बहुत तलाश थी, हमें नहीं मिल रहा था, फिर हमें ये गिफ्ट में मिल गया, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। तो इस तरह से जो लेडी फिंगर होती है उस फैमिली से भी ये बिलोंग करता है। भिंडी होती है ना, उसके फूल भी आपने देखे होंगे, इसी तरह से होते हैं। भिंडी के फूल थोड़ा लेमन शेड में होते हैं। तो जो डिफरेंट वैरायटीज़ होती हैं इसकी, कैनफ की बहुत सारी वैरायटी होती हैं। गोंगूरा हो गई, लेडी फिंगर हो गई, कैनफ हो गई, इस तरह से जूट की कई सारी वैरायटी हैं। तो इसके अलग अलग फूल होते हैं। तो ये जो आप इस पर टेप देख रहे हैं, ये पौधा यहाँ से टूट गया था। तो हमने जब ये लाया जा रहा था तब ये टूट चुका था, पूरा अलग नहीं हुआ था, हल्का सा ये जुड़ा हुआ था इसमें। तो जैसे कि हमने आपको बताया कि किस तरह से अगर कोई टहनी टूट गई है, कोई पौधा टूट गया है तो उसको किस तरह से जोड़ें। तो वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम उसको शेयर कर देंगे, तो आप वहाँ से ज़रूर चेक कीजिएगा। तो उसी तरह से हमने इस पौधे को भी जोड़ दिया और ये पौधा मरा नहीं, फिर से ज़िंदा हो गया। तो अगर आपका कोई पौधा टूट जाता है, स्टेम से टूट गया था ये पौधा, हमें थोड़ा डर लग रहा था कहीं ये पौधा मर ना जाए, क्योंकि काफ़ी दूर से आया था। तो कोई गिफ्ट की हुई चीज़ अगर बेकार हो जाती है तो अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए इसमें पोषण की कमी है, तो इसकी जो कलियां हैं वो पीली होकर गिर रही हैं। तो अभी हमने इसका सही समय पे इलाज कर दिया है। अब देखते हैं ये हमें कितनी फ्लावरिंग दे पाता है और कितने सीड इसमें बन पाते हैं। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल बटन भी प्रेस कीजिए, क्योंकि बेल बटन से ही आपको नेक्स्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता है और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो आपको आगे भी मिलती रहेंगी। वैसे साइज़ इतना छोटा भी नहीं है फूल का, लेकिन थोड़ा सा इसमें साइज़ छोटा रह गया, कलर भी थोड़ा हल्का फीका सा रह गया, क्योंकि ये बिल्कुल डार्क मेहरूम और बरगंडी शेड लिए हुए होता है, तो काफ़ी सुंदर फूल लगता है। तो आगे हम इसकी वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे, तो चैनल के टच में रहिए और कमेंट बॉक्स में भी बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो ये जो पौधा होता है इसमें कांटे भी होते हैं, जैसे कि छुई मुई का पौधा होता है, मिमोसा का, तो उसमें भी आपने देखे होंगे कांटे होते हैं। तो ये थॉर्नी स्टेम होती है इसकी, थोड़ी कांटे होते हैं इसमें, तो इसमें जैसे हाथ लग जाता है तो काफ़ी ईचिंग होती है, तो इसका आप ध्यान रखिए। हल्के हल्के इसमें कांटे होते हैं ब्रांचेस पे, स्टेम पे। तो उस तरह से जब हम इसमें वाटरिंग करते हैं, फर्टिलाइज़र देते हैं, या फिर जैसे मिलीबग अटैक हो गया था, जब ये पौधा हमने आपके साथ शेयर किया था तो देखा ही होगा इसमें मिलीबग अटैक था, और अब इसमें मिलीबग अटैक नहीं है, तो वो इसीलिए नहीं है, हमने वाटर स्प्रे से इसके मिलीबग्स को दूर भगा दिया था। तो अब पौधा बिल्कुल स्वस्थ है। देखिए इसके कांटे कितने तेज़ हैं। तो इस तरह से स्टेम पर भी कांटे होते हैं और इसकी जो फ्लावर बड है, जो कली है, इस पर भी कई कांटे होते हैं। तो जब हमने इसके मिलीबग्स को वॉश किया था स्प्रे से, तब हमारे हाथ में काफ़ी सारे कांटे लग गए थे। तो इसलिए आप इस पौधे के साथ काफ़ी सतर्क रहें, ध्यान रखें अपना।
तो इस पौधे को आप जितना स्पेस देते हैं उतना ज़्यादा इसमें ब्रांचेज आती हैं। अगर आपको इस प्लांट को बुशी बनाना है तो आप ऊपर से इसको कट कर दीजिए, तो ये नीचे नीचे ही रहेगा और नीचे ही इसका झाड़ बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए पौधे पर कलियां भी आ रही हैं, ये कली खिल रही है जो कि खिलने वाली है, कल खिलेगी। और ये दो फूल इसमें आज खिले हुए हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत हैं। फर्स्ट वाला ये है और सेकंड वाला इसके साइड में है। तो दो फूल खिले हैं और एक फूल इसमें कल खिला था, तो वो आज सूख चुका है, बंद हो चुका है। तो इस तरह से कलियां भी हैं जो कि बंद कली हैं, आधी खिली कली है, पूरा फूल खिला है और मुरझाया हुआ फूल है। इस तरह से इसमें सभी एक साथ हैं एक ही पौधे में, बस अभी इसमें सीड नहीं बना हुआ है, लेकिन जब सीड बनेगा तो हम आपके साथ शेयर करेंगे। इसलिए आप चैनल के टच में रहिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। कोई सजेशन है तो ज़रूर दीजिए, कोई क्वेरी है तो Facebook, Instagram या कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Facebook और Instagram page का लिंक हमने शेयर कर दिया है, तो आप उस पर कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं। किसी प्लांट को आप दिखाना चाहते हैं कि उसमें कोई डिजीज़ है या किसी प्लांट का नाम आपको नहीं पता है, तो आप Facebook पेज पर ज़रूर भेजिए। ये गिलहरी पानी पी रही है। ये लोटस का जो एक बाल्टी है उसमें पानी भर गया है बारिश का, तो उसको हम निकाल देंगे, लेकिन अभी ये उसमें से पानी पी रही थी। तो इस तरह से ये पौधा देखिए शाम होने लगी है, तो इसके ये फूल जो हैं ये मुरझाने लगे हैं। Thank you.